हाय एवरीवन, क्या आपके भी बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, टूट रहे हैं, गिर रहे हैं? क्या आप अपने बालों में कलर करके थक गए हैं, यानी कि आप डाई करते हैं या फिर आप हिना करते हैं, मेहंदी लगाते हैं अपने बालों में और ये लगा लगा करके थक गए हैं, क्योंकि मेहंदी भी लगाते हैं तो वो भी कुछ दिन बाद निकल जाती है, कलर करते हैं तो भी कुछ दिन बाद निकल जाता है। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा हेयर मास्क लाई हूँ जो आपके हेयर की सारी प्रॉब्लम को दूर कर देगा। ना ही आपको कलर करने की जरूरत पड़ेगी, डाई करने की जरूरत पड़ेगी, ना ही आपको मेहंदी लगा करके घंटों बैठने की जरूरत पड़ेगी। जो आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं वो रुक जाएंगे और जो सफ़ेद हो गए हैं ऑलरेडी वो धीरे धीरे उनमें कलर आने लगेगा, यानी कि वो भी काले होने लगेंगे। बालों का झड़ना टूटना भी रुकेगा, बालों में चमक आएगी। अब आप लोग कई बार मैसेज करते हो कि कोई भी फ़ायदा नहीं होता है, तो देखिए हम लोगों के बाल ना डेली बढ़ते हैं। आज आपने लगाया, उसके बाद आपके बालों की ग्रोथ हुई तो वहाँ से आपको सफ़ेदी दिखने लगती है, तो आप लोगों को लगता है कि इसका कुछ रिजल्ट नहीं निकला, लेकिन नेचुरल चीज़ों का रिजल्ट ना धीरे धीरे आता है। तो इनको आप ना रेगुलर वे में लगाओ, जैसे हम लोग शैम्पू करते हैं उसी तरह से ये जो नेचुरल चीज़ें होती है ना, इनका अगर आप रेगुलर यूज़ करते हो, यानी कि आठ दिन दस दिन में आप इनको फिर से रिपीट करते जाते हो, तो देखोगे कि आपके बालों का कलर काफ़ी अच्छा होने लगेगा। ऐसा नहीं कि आज आपने लगाया और, और आपने कमेंट्स कर दिया कि भाई कोई फ़ायदा नहीं करता, ऐसा नहीं होता है। आप उनको यूज़ करिए, आपको इसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। तो ये हेयर मास्क आपको कैसे बनाना है, कैसे अप्लाई करना है, पूरा डिटेल में बताऊंगी। उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। मेरा नाम है सीमा जेटली और चैनल का नाम है Alok Jaitly, तो प्लीज़ चैनल को कर लो सब्सक्राइब, बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दीजिएगा जिससे मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जाती रहे। और हाँ, अगर अभी तक आपने मुझको इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ मुझको इसको इंस्टा पे भी फॉलो कर लीजिए। इंस्टा की आईडी है मेरी सीमा जेटली वन के नाम से। तो चलिए अब मैं अपने वीडियो की तरफ चलती हूँ और ये हेयर मास्क बताती हूँ कि इसको कैसे बनाना है, कैसे अप्लाई करना है। तो लेट्स
तो इस डीआईवाई हेयर कलर को बनाने के लिए डाई कह सकते हो, कलर कह सकते हो, जो भी आप चाहो, क्योंकि इससे आपके बाल काले होंगे। तो इसके लिए हमें चाहिए एक लोहे की कढ़ाई। लोहे की कढ़ाई हो तो ज़्यादा अच्छा, नहीं तो आप नॉर्मल कढ़ाई भी ले सकते हो, लोहे की सबसे बेस्ट है। इसके साथ ही हमें चाहिए आंवला। आंवला खड़ा ले सकते हो, पाउडर भी ले सकते हैं, जैसा भी आपके पास हो। तो दो चम्मच आंवला पाउडर ले लेंगे, नहीं तो आप इतना पाँच से सात जो है खड़ा आंवला ले लेंगे। और इसमें हम एक गिलास पानी डालेंगे और साथ में हम डालेंगे करी पत्ता। करी पत्ता क्या करता है, आपके बालों को जड़ से काला करता है। आंवला भी आपके बालों को काला करेगा और करी पत्ता भी आपके बालों को जड़ से काला करता है। और साथ में हमें चाहिए एलोवेरा। एलोवेरा यहाँ पर मैं प्लांट का ही ले रही हूँ, तो प्लांट का ही आप भी लीजिएगा, आपको हर जगह प्लांट मिल जाता है, नहीं तो आप अपने घर में एक गमले में भी लगा सकते हैं। करी पत्ता अगर आपके पास ऐसे फ्रेश नहीं है तो उसका पाउडर आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, जो एलोवेरा है इसको हम इस तरह से उसी कढ़ाई में डाल देंगे। यहाँ पर मैंने दो एलोवेरा लिया है। उसके बाद हम लेंगे मेथी दाना, यानी फेनुग्रीक लेंगे। फेनुग्रीक क्या करती है, आपके बालों को जड़ से काला करती है, मजबूत करती है। साथ में हम यहाँ पर एक चम्मच चाय की पत्ती लेंगे। जो भी आपके घर में चाय बनती है आप वही चाय की पत्ती को लेना है। और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा बॉयल होने देंगे।
जब ये हल्का सा बॉयल हो जाएगा, मेरी कढ़ाई थोड़ी छोटी सी थी, अगर आपके पास बड़ी कढ़ाई है तो बड़ी भी ले सकते हैं। अब जब ये बॉयल होने लगेगा तो हम इसमें दो चम्मच मेहंदी पाउडर डाल देंगे। जो मेहंदी बालों के लिए होती है वही आप ले सकते हो। ये मेरे घर की फ्रेश मेहंदी है जो मेरे यहाँ पेड़ लगा है, मैंने आपको बताया था, उसकी पत्तियों को मैंने सुखा करके करा है, तो आप देख सकते हो कितनी ग्रीन ग्रीन है। ये जो आपका बन के तैयार होगा, ये आपके बालों को इतना जड़ से काला करेगा, मजबूत करेगा और आपके जो बाल सफ़ेद हो गए उनको धीरे धीरे काला करके, और जो बाल सफ़ेद होने वाले हैं उनको तो रोकेगा ही रोकेगा। तो आप इसको यूज़ करिए और जब ये खौलने लगे थोड़ा सा इस तरह से, तो अब आपको क्या करना है, आपको लगे कि पानी भी कम हो गया तो इसको गैस को बंद कर देना है और इसको ढक के रख देना है ठंडा होने के लिए। ठीक है, ये आपके बालों को काला तो करता ही है, बालों को घना मजबूत भी करता है। अब जब आप इसको खोलेंगे तो आप देखेंगे इस तरह से ये बिल्कुल काला हो चुका है, है ना, और ठंडा भी हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको मिक्सी ग्राइंडर में डाल करके पीस लेंगे। इसमें जितनी भी चीज़ें पड़ी हैं, फेनुग्रीक यानी कि मेथी दाना, करी पत्ता और आंवला, ये सब चीज़ें ना, चाय की पत्ती, सारी चीज़ें आपके बालों को काला करने का ही है, है ना। इनसे इन चीज़ों से आपके बाल काले होंगे ही होंगे। लेकिन अब आप सोचो एक ही बार में काले हो जाएं तो नहीं होंगे। हाँ, मेहंदी पाउडर मैंने घर का डाला है, आपके पास मार्केट का है तो मार्केट का ही लेंगे। तो इसको मैंने बिल्कुल बारीक पीस लिया है, चाहो तो आप इसको दो से तीन दिन कर के लिए रख भी सकते हो। फिर इसको हम क्या करेंगे, अपने हाथों में पहन लेंगे ग्लव्स और पूरे बालों में हम अच्छे से लगाएंगे। यहाँ पर मेरे पार्लर में गर्ल्स लगा रही हैं, आप अपने आप भी लगा सकते हो, क्योंकि मुझको लग रहा था कि आराम से बैठ करके लगवा लूँ, तो फिर मैंने यहाँ बैठ करके लगाया। आप चाहो तो खुद भी लगा सकते हो, वैसे मैं खुद भी लगाती हूँ। तो इस तरह से ग्लव्स ज़रूर पहन लीजिएगा, क्योंकि ग्लव्स अगर नहीं पहनेंगे तो आपके हाथ काले हो जाएंगे। ये डीआईवाई जो डाई है या कलर है, बहुत अच्छा बालों में कलर देता है। इसको लगा करके आपको दो घंटे के लिए छोड़ देना है, एक से डेढ़ घंटे, दो घंटे आप सफिशिएंट है। अगर आपके बाल ज़्यादा सफ़ेद हैं तो दो घंटे। और इसको आप वीक में एक बार ज़रूर अप्लाई करें। इसके बाद आपको शैम्पू नहीं करना है, नॉर्मल ही पानी से अपने बालों को धोना है। और धोने के बाद जब आप देखोगे तो आपके बालों का कलर पहली बार में ही काफ़ी अच्छा आ जाएगा गाइस, बहुत ही अच्छा आपके बालों में आ जाएगा कलर। और इसको आप हमेशा यूज़ करते रहेंगे, जब रेगुलर यूज़ करेंगे तो आप देखोगे कि आपके जो बाल सफ़ेद सफ़ेद से दिख रहे थे वो काले हो गए हैं। काले नहीं होंगे तो तुरंत मतलब एक अच्छा सा ब्राउन सा कलर आ जाएगा, काले तो नहीं होंगे जैसे, तो ब्राउन कलर आ जाएगा, लेकिन धीरे धीरे वो काले भी होने लगेंगे। जैसे आपके बालों का, मेरे बालों का कलर ही ब्राउन है तो मेरे बालों में ब्राउन सा आता है, लेकिन अगर आपके बालों का कलर काला है तो उस पर काला आएगा। लेकिन कुछ भी चीज़ें हम यूज़ करते हैं, पेशेंस रखने की ज़्यादा ज़रूरत है। ये नहीं कि आज हमने किया और कल हमने कमेंट कर दिया कि भाई आपने जो बताया था रेमेडी उससे तो बाल काले ही नहीं हुए और ये गलत है, ऐसा नहीं है। इसमें आप देख रहे हैं कि जितनी चीज़ें डाली हैं, मतलब मैंने आंवला है और फेनुग्रीक है, करी पत्ता, ये सब बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती हैं, बालों को काला करती हैं, जड़ से मजबूत करती हैं, बालों में चमक देती हैं। तो ये बालों के लिए जो हेयर मास्क है, आपके बाल अगर सफ़ेद भी नहीं है, बाल झड़ रहे हैं, टूट रहे हैं, तब भी आप इसको यूज़ करें और इसको आप बच्चों के भी लगा सकते हैं। इसको अब मैं इस तरह से जूड़ा बना बना करके गर्ल्स लगा रही हूँ, आप चाहो तो नॉर्मल इस तरह से लगा लेंगे और लगा करके बस हम इसको एक से डेढ़ घंटा, मैंने तो एक घंटा छोड़ा था, आप चाहो तो एक से डेढ़ दो घंटा तक छोड़ करके फिर इसके बाद आपको शैम्पू नहीं करना है, नॉर्मल पानी से अपने बालों को धोना है। तो ज़रा ज़रूरी नहीं है कि आप मॉर्निंग में लगाओ नहाने से पहले, आपके पास जब टाइम हो आप तब इसको लगा सकते हैं। इसके बाद जब आप शैम्पू करोगे तो ऑयल ज़रूर लगा करके शैम्पू करिएगा, यानी कि आज तो आप पानी से धो लोगे, उसके बाद जब शैम्पू करने की बारी आएगी ना, तब आप क्या करोगे, ऑयल करके फिर आप इसको शैम्पू करिएगा।
गाइस, ये हेयर मास्क लगाने के बाद आप मेरे बालों का कलर देख सकते हो, काफ़ी अच्छा आया है बालों का कलर। देखिए बाल है, बाल बढ़ते भी तो है ना, तो आप इनको अगर रेगुलर यूज़ करोगे तो आप देखोगे आपके बालों का झड़ना टूटना भी रुकेगा और बालों में चमक भी आएगी और बाल काले भी होने लगेंगे। तो आप देख सकते हो मैंने जो अपने बालों में लगाया, मेरे बाल तो गाइस काफ़ी अच्छे हो गए। कोई भी बालों में कलर नहीं लगाती हूँ मैं, सिर्फ मेहंदी या फिर इसी तरह से डीआईवाई चीज़ें ही लगाती हूँ। I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और इसको यूज़ करिएगा। यूज़ करने के बाद इसके रिजल्ट मेरे साथ जरूर शेयर करिएगा। Thank you for watching, bye. मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।